साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। cell biology की यूनिट के क्रम में आज का अपना वीडियो होगा Nucleic acid का। Nucleic acid टॉपिक थोड़ा बड़ा है तो एक वीडियो में आएगा नहीं, देखते हैं दो वीडियो या तीन वीडियो इसके बनेंगे, पर इसमें अपन इसको जल्दी निपट लेंगे और उसके बाद में अपन टेस्ट पे जाएंगे। देखें, मैं एक चीज़ फिर से बता दूं आपको, एक सर्वे जो चल रहा है उस सर्वे में आपने जो वोट दिया है उस वोट को एक बार थोड़ा सा एनालिसिस करिए खुद। मुझे ऐसा लगता है, मेरा ऐसा मानना है कि जो सीक्वेंस है यूनिट जो चल रही हैं, पहले सीनियर सेकेंडरी वाला पूरा हो जाए, आठ यूनिट आपकी कंप्लीट हो गई तो आपको यूजी वाला पढ़ने में बहुत आसानी रहेगी, ऐसा मान के चलिए आप, क्योंकि इकोलॉजी यहाँ पढ़ेंगे वहाँ पढ़ेंगे तो कुछ चीज़ें बहुत सारी आप इसको पढ़े बिना उस तक नहीं जा सकते। फिर भी आप अगर चाहते ही हैं कि वही करें तो मैं क्या करूँगा, ग्रेजुएशन शुरू कर दूंगा। लेकिन फिर भी आपके पास अगर एक दो दिन का समय है, आपका विचार ऐसा कहता है कि सर पहले सीनियर सेकेंडरी आप अपने हिसाब से पूरा कर लीजिए, तो वोट आपने दिया हुआ है उसको थोड़ा चेंज कर लीजिए, क्योंकि वोट के हिसाब से फिर मैं चलूँगा थोड़ा सा, तो आप चेंज कर लीजिए उसको अगर आपको लगता है तो, नहीं लगता है तो कोई बात नहीं, फिर इसको कंटिन्यू करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि सीनियर सेकेंडरी वाला पहले हो जाना चाहिए, उसके बाद में ग्रेजुएशन वाला। बाकी अभी दो तीन दिन में क्लियर हो जाएगा, नहीं होगा तो फिर मंडे से अपन आपका यही वोट रहता है तो मैं ग्रेजुएशन वाली पहले यूनिट शुरू कर दूंगा। टॉपिक है अपना Nucleic acid. Nucleic acid जो है आपके मैक्रो बायो मॉलिक्यूल होता है, बड़ा है, जो कि पॉलीमर यूनिट से बना है, ठीक है। बहुत सारे इसमें मोनोमर यूनिट पाई जाती हैं। बहुत ही सरल टॉपिक है और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए। तो ट्वेल्थ वाले बच्चे भी इसको क्या करें, अगर वीडियो तक पहुंचते हैं तो देखें पूरा पूरा वीडियो देखना, बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी यहीं पे। अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने, अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने इसको नाम दिया क्या, Nucleic acid. पाया कहाँ जाता है मुख्यतः, कहाँ, nucleus में, मेन जगह इसकी। तो आप कहोगे क्या सर केवल nucleus में पाया जाता है, केंद्र के अलावा नहीं होता? बिल्कुल होता है। nucleus के अलावा भी cell के साइटोप्लाज्म में कम होता है, हालांकि cell के mitochondria में यहां भी कम होता है, chloroplast में, प्रोकैरियोटिक cell में, वायरस में, इन सब के अंदर भी आपके एक तरीके से बैक्टीरियोफेज में, बैक्टीरियोफेज ऐसे वायरस होते हैं जिनका भोजन बैक्टीरिया होता है, जीवाणु भोजी। ऐसे वायरस जिनका भोजन क्या होता है, बैक्टीरिया होता है, उनको क्या बोलते हैं, जीवाणु भोजी होते हैं। इन सब स्थानों पर भी आराम से Nucleic acid मिलता है, लेकिन मुख्य जो इसकी मात्रा है यूकैरियोटिक cell के अंदर देखें या प्रोकैरियोटिक cell में देखें तो nucleus में, अब यूकैरियोटिक cell में nucleus होता नहीं है तो वहां पर क्या हो गया, ये साइटोप्लाज्म एक तरीके से, क्योंकि वहां पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पर्टिकुलर होती नहीं, मेम्ब्रेन नहीं होती, और nucleus की जगह पे अपन उसको न्यूक्लियोइड नामक संरचना बोलते हैं। तो ये क्या होता है, साइटोप्लाज्म में बिखरा ही रहता है। मुख्य जो है वो एक तरीके से यूकैरियोटिक cell में Nucleic acid के रूप में हो गया। ये nucleus में है, न्यूक्लिन नाम बोला, और इसके ऊपर S three P O four phosphoric acid पाया जाता है। इसमें फॉस्फोरिक एसिड अम्ल होने के कारण से इसका नाम क्या कर दिया, Nucleic acid बोला गया। अधिकतर जीवों में क्या है ये, जेनेटिक मटेरियल के रूप में इसका एक भाग होता है, वो पाया जाता है, जिसको बोलते हैं DNA. कुछ वायरस के अंदर ये DNA अनुवांशिक पदार्थ नहीं होकर क्या होता है, RNA होता है। तो वायरस वगैरह के अंदर या तो DNA या RNA एक चीज पाई जाएगी, जबकि बाकी जितने भी हायर एनिमल्स हैं उन सब के अंदर DNA और RNA दोनों के रूप में ये Nucleic acid पाया जाता है, न्यूक्लिक अम्ल पाया जाता है। अब अपने को इस चैप्टर में, इस यूनिट के अंदर, इस टॉपिक में अपने को दोनों चीज़ों को पढ़ना है, DNA को और RNA को। इतनी बेसिक बातें अगर क्लियर होती हैं तो अपन आगे बढ़ते हैं और अपन टॉपिक डालते हैं DNA या RNA. एक एक टॉपिक को लेते हैं। लेने से पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, चाहे अपने को DNA बनाना है चाहे अपने को RNA बनाया बनाना है, DNA और RNA दोनों में ही कुछ चीज़ें बेसिक कॉमन है, कुछ चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। कोई भी चीज़ अपने को बनानी पड़ती है तो कुछ बेसिक चीज़ें चाहिए। पहला अपन क्या बोल सकते हैं, पेंटोज शुगर। दूसरा अपने पास क्या है, नाइट्रोजिनस बेस। और तीसरा अपने पास क्या है, फॉस्फेट। ये जो पेंटोज शुगर है, पांच कार्बन वाली शर्करा, ठीक है, या पांच कार्बन भी नहीं बोले तो पांच जो समूह वाली शर्करा है उसको क्या बोल सकते हैं अपन, अपन बोल सकते हैं पेंटोज शुगर। इसके अंदर क्या होगा, दो प्रकार होंगे इसके, एक हो सकती है ये राइबोज और एक हो सकती है डी ऑक्सी राइबोज। इस शर्करा के दो प्रकार हैं। अगर DNA होगा तो डीऑक्सीराइबोज होगा और RNA होगा तो राइबोज शर्करा। एक शर्करा के स्ट्रक्चर देख लेते हैं, ये इस प्रकार से इसमें स्ट्रक्चर है।
एक नंबर कार्बन, दो है, तीन है, चार है और ये पांच है। इस प्रकार से इसकी स्ट्रक्चर होती है। ये वाली इसकी स्ट्रक्चर होती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, राइबोज शर्करा। ये राइबोज शर्करा है जो कि RNA में पाई जाती है। मतलब ऐसी शुगर जो कि RNA में पाई जाती है उसको राइबोज शुगर कहते हैं, राइबोज शर्करा। अब देखो इसके अंदर एक ऑक्सीजन है और चार, एक, दो, तीन, चार, पांच जगह क्या है, कार्बन है। तो पांच कार्बन वाली ऐसी श्रृंखला पेंटारिंग है ये, इसमें एक ऑक्सीजन परमाणु जुड़ा हुआ है। अब देखो इस स्ट्रक्चर के अंदर अगर दो नंबर से, दो नंबर पे जो कार्बन है उसके साथ जो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है उस दो नंबर वाले ऑक्सीजन को क्या कर दिया जाए, डिलीट कर दिया जाए। दो नंबर वाले ऑक्सीजन को क्या कर दें, डिलीट कर दें, तो जो बनने वाली स्ट्रक्चर होगी उसको क्या बोलेंगे, डी ऑक्सी राइबोज। मतलब डी का मतलब ऐसा समझ लो आप डिलीट हो गया, ऑक्सी का मतलब ऑक्सीजन ग्रुप, किससे, राइबोज शर्करा से। और क्लियर कराऊं तो ऐसा लिख दो टू डीऑक्सी राइबोज, मतलब दो नंबर कार्बन से ऑक्सीजन का जब एटम रिलीज होता था, रिमूव हो गया, ठीक है, तो उसके होने से जो स्ट्रक्चर बनती है उसको बोलते हैं डीऑक्सीराइबोज शर्करा। तो DNA के अंदर डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है और RNA के अंदर क्या होती है, राइबोज शर्करा होती है। ये तो किसकी बात हो गई, शर्करा की बात हो गई। शर्करा के बाद अपने को दूसरी चीज क्या चाहिए, दूसरी चीज अपने को चाहिए क्या, नाइट्रोजनस बेस। अपने को नाइट्रोजन क्षारक चाहिए। ये नाइट्रोजन क्षारक दो प्रकार के होते हैं, एक को बोलते हैं पिरिमिडीन और एक को बोलते हैं प्यूरीन। एक को बोलते हैं प्यूरीन। प्यूरीन में आपको दो नाम याद कर लेने हैं, क्या, एडेनिन और ग्वानिन। पिरिमिडीन में आपको तीन नाम याद रखने हैं, एक है यूरेसिल, एक है आपके साइटोसिन, एक है आपके थाइमिन। कुल मिलाकर ऐसा कहा जाए तो नाइट्रोजन क्षारक पांच प्रकार के होते हैं। इनको दो को बोलते हैं प्यूरिन और दो को पिरिमिडिन। प्यूरिन वाले दो याद रख लो, पिरिमिडिन अपने आप याद रह जाएंगे। पति देव हैं वो आपके पनीर की सब्जी बढ़िया बनाते हैं, तो पत्नी को कहा कि सारा सामान तुम तैयार कर दो, प्यूरी बना दो। प्यूरी का मतलब ग्रेवी, ग्रेवी बना दो, मैं सब्जी बना दूंगा। तो जैसे ग्रेवी तैयार हुई, उसने पति का आवाज़ लगाई, नाम नहीं लेते हैं, तो आवाज़ लगाई, ए जी प्यूरी तैयार है। क्या बोली वो? ए जी प्यूरी तैयार है, ए जी प्यूरी तैयार है। इसका मतलब आपको याद रख लेना, एडेनिन और ग्वानिन क्या है, ये प्यूरिन है। बाकी जो तीन बच गए वो क्या है, पिरिमिडीन है। अब इनमें से अगर बात करें किसकी, DNA की, अगर बात करें RNA की, तो इन पांच में से चार DNA के पास भेज दो और चार भेज दो RNA के पास। जैसे एडेनिन ग्वानिन, यहां भी एडेनिन ग्वानिन, ये दो तो दोनों दोनों चले, जगह चले गए क्योंकि हैं ही दो। अब पिरिमिडीन में से साइटोसिन थाइमिन, यहां पर साइटोसिन यूरेसिल। क्या फर्क रहा? RNA के अंदर यूरेसिल होता है, जबकि DNA में उसके स्थान पर क्या होता है, थाइमिन होता है। बाकी सारे की सारी स्ट्रक्चर सेम होती हैं, adenine guanine cytosine thymine, adenine guanine cytosine और यूरेसिल, ये DNA और RNA में पाए जाते हैं। अब देखो एक एक को थोड़ी सी स्ट्रक्चर को बेहतरीन तरीके से समझना। सबसे पहले बात करते हैं पिरिमिडीन की। अगर इनका मोलिकुलर वेट बात करें ना, तो जो पिरिमिडीन होता है उसकी एक सिंगल रिंग होती है, जबकि प्यूरिन की बात करें तो इसकी डबल रिंग होती है ऐसे। मतलब प्यूरिन के अंदर एक पेंटा और एक हेक्सा रिंग है, जबकि पिरिमिडीन के अंदर एक पेंटा रिंग है। जब भी नाइट्रोजनस बेस का नाम आए, कभी भी याद रखना, एक सूत्र याद रखना आप, एक तीन सात नौ बराबर नाइट्रोजन। पहले, तीसरे, सातवें और नौवें नंबर पर क्या मिलेगा, नाइट्रोजन मिलेगा आपको। ठीक है, अब इसमें तो है ही नहीं इतने, तो इसमें केवल पहले और तीसरे पर, और इसमें याद रखना आपको सातवें और नौवें नंबर पे। ठीक है, क्लियर है। अब देखो एक एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। सबसे पहले तीनों पिरिमिडीन की बनाते हैं। ये बना दीजिए मैंने एक स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, ये किसकी स्ट्रक्चर बना दी मैंने, बना दी पिरिमिडीन की। नंबर दे दो, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर और छह नंबर। सूत्र क्या कहता है, एक और तीन पर क्या ले जाओ, नाइट्रोजन लगा दो जी। पहले के ऊपर क्या लगा दो, नाइट्रोजन लगा दो।
तीन पर नाइट्रोजन लगा दो। जहां नाइट्रोजन नहीं वहां क्या है, सबको पता है, कार्बन है। बैलेंस ही पूरी करनी आती है आपको। नाइट्रोजन की तीन है, कार्बन की चार है, ऑक्सीजन की दो है। ठीक है, इस प्रकार से आपको बैलेंस ही तय कर लेनी है। हाइड्रोजन की एक है, जैसे अभी करके बता देंगे एक की, फिर बाकी आप कर लेना। अब देखो एक तीन पर है क्या, एन, तो ऐसे अपने तीन स्ट्रक्चर बना लो, क्योंकि तीन है अपने पास में, यूरेसिल, साइटोसिन और थाइमिन। एक मैंने ये स्ट्रक्चर बना ली, एक फिर इधर बना लेता हूँ, एक स्ट्रक्चर इधर बना लेता हूँ। बहुत सरल है, ध्यान से समझ लेना। एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब इसमें ले जाऊं, वही सूत्र क्या कहता है, एक पर नाइट्रोजन, तीन पर नाइट्रोजन। इधर सूत्र क्या कहता है, एक पर नाइट्रोजन, इधर क्या कहता है, तीन पर नाइट्रोजन। एक तीन सात नौ पर नाइट्रोजन हो गए, ये तीनों है अपने पास में। अब देखो शुरुआत करता हूं मैं यूरेसिल से। शुरुआत करी मैंने यूरेसिल से। सबसे पहला मैं यूरेसिल का बनाता हूं। अब देखो यूरेसिल के लिए आपको जो सिंबल है वो क्या है, यू। यू का मतलब तुम, बुरा मत मानना, ट्रिक बता रहा हूं। यू के लिए याद रखो कि तुम 420 हो, तुम 420 आदमी हो, 420 ही करते हो। इस 420 का यहां का क्या मतलब हुआ कि आपको चौथे और दूसरे नंबर पर ऑक्सीजन लगा देना है। चौथे और दूसरे पर क्या लगाना है, ऑक्सीजन लगाना है। तो यहां पर दूसरा तो ये रहा, ये ऑक्सीजन लगा दिया, चौथा है ये रहा, इस पे ऑक्सीजन लगा दिया। बाकी सब जगह क्या है, कार्बन है, आपको पता है, यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है और यहाँ कार्बन है। अब जहां बैलेंस ही पूरी नहीं होती वहां डबल बॉन्ड कर दीजिए, एच लगा दीजिए। जैसे मान लो ये एन है, ठीक है, इसकी एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, इसका मतलब एन की होनी कितनी चाहिए, इसकी होनी चाहिए थे तीन, दो ही है, तो एच लगा दो ना यहाँ पर, ये एक एक पूरा कर दिया, ये एच कर दिया, चलो ठीक है। इधर है कार्बन है, उसकी चार पूरी होगी क्या, एक दो तीन चार, ऑक्सीजन की दो पूरी है। इस नाइट्रोजन की के पास कितनी है, एक और एक, एक यही है, यहां कर दो ना डबल बॉन्ड, ठीक। इसका मतलब करते ही तो दो तीन पांच हो जाती हैं, तो फिर ये नहीं बैठेगा, एच लगा दो इधर। अब इस नाइट्रोजन कितनी होगी, तीन हो गई, कार्बन की चार, नाइट्रोजन की तीन, ऑक्सीजन की दो, हाइड्रोजन की एच एक, ऐसे याद रख लेना, ठीक है। ये बन गया क्या, ये बन गया यूरेसिल। इसका मतलब चौथे और दूसरे पर क्या है, ऑक्सीजन है। तो यूरेसिल का अगर वैसे भी नाम देखा जाए तो ऐसा भी बोल सकते हैं अपन, two four di oxy, two four dioxy pyrimidine, Two four di oxy pyrimidine, ये इसकी स्ट्रक्चर हो सकती है। अब देखो आगे तो बहुत ही सरल है, कुछ नहीं करना। ये जो आपने यूरेसिल की स्ट्रक्चर बनाई ना, सेम की सेम स्ट्रक्चर एक बार और बना लो, सेम की सेम। यहां ऑक्सीजन लगा दो जी दो पर, यहां पर चार पर ऑक्सीजन लगा दो, और पांचवें नंबर पर सी एच थ्री ग्रुप लगा दो। Two four dioxy five methyl, two four dioxy five methyl pyrimidine, या ऐसा बोल सकते हैं फाइव मेथिल यूरेसिल। इसके दो नाम हो सकते हैं क्या, फाइव मेथिल यूरेसिल या two four di oxy five methyl या मेथिल आपके पिरिमिडिन। क्लियर है, ये वाली बात हो गई ना, ये वाला हो गया। ये किसकी स्ट्रक्चर आई, ये आ गई जी थाइमिन की। अब अगर इसके अंदर एक बार ये स्ट्रक्चर फिर बनाओ, ओ यहां कर दो ओ, एक बार स्ट्रक्चर फिर बना लो ये। अब इसमें जो चोटी वाला ओ है ना, टॉप वाला ओ है, उसको हटाकर उसके स्थान पर एन एच टू ग्रुप लगा दो, बस ये बन गया किसकी, थाइमिन उधर बन गई, यूरेसिल है ये, ये क्या बन गया, साइटोसिन। भाई थाइमिन तो ये रहा, ये क्या है, यूरेसिल है, ये क्या बन गया, साइटोसिन। अब साइटोसिन को अगर नाम देना चाहो, two oxy four amino pyrimidine, ठीक है, two oxy four amino pyrimidine. मतलब आपने सबसे पहले यू चार सौ बीस से लेके चलो, ये यू चार सौ बीस है, ठीक है, इससे अगर सी एच थ्री जोड़ दिया थाइमिन बन गया। इसमें से चौथे नंबर का हटाकर उसके स्थान पर अमीनो ग्रुप जोड़ दिया, क्या बन गया, साइटोसिन। ऐसे करके आपके पास में तीन आ गए, कौन से, पिरिमिडिन, यूरेसिल, साइटोसिन, थाइमिन। इसमें से जो साइटोसिन है, यूरेसिल है, वो तो पाए, वो पाए जाएंगे RNA में, और साइटोसिन और थाइमिन ये कहाँ पाए जाएंगे, DNA में। इस प्रकार से आपने इतनी स्ट्रक्चर बना ली। आगे देखते हैं, मैं यहाँ का मिटा रहा हूँ एक बार, यहीं पे लिख देंगे। इसके बाद में आपके पास में आते हैं दो नाइट्रोजन बेस, कौन से, प्यूरिन वाले। अब प्यूरिन की स्ट्रक्चर एक बार दोनों के साथ में बना लो, ये वाली स्ट्रक्चर ये बना लिया जी। अभी एक को नाम दे देंगे एडेनिन और एक को क्या दे देंगे, ग्वानिन। इसको देखता हूं जैसे एडेनिन बना लेंगे अभी, और ये हो गई guanine. Number दो पहले सूत्र आओ, एक तीन सात नौ, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, क्लियर है। एन लगा दो, कहाँ कहाँ पर, पहले तीसरे सातवें नौवें, इस पे लगा दो एन, यहाँ पर एन, यहाँ पर एन, बाकी सब जगह कार्बन एन हो गया, एन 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 एन। एक तीन सात नौ पर क्या हो गया, नाइट्रोजन ग्रुप हो गया, एडेनिन और गुआनिन, इसको ए से शो करेंगे सिंबल से, उसको जी से शो करेंगे, ठीक है, एडेनिन और गुआनिन। अब देखो एडेनिन है उसमें कुछ नहीं करना, सिंपल सा ध्यान रखना आपको कि जो छह नंबर पर है उस पर एन एच टू ग्रुप ठोक दो, छह नंबर पर एन एच टू ग्रुप आ गया, सिंपल सा इसका नाम होता है सिक्स अमाइनो प्यूरिन, ठीक है। अब वो कहेंगे भैया आपने जो प्यूरिन है उस पर ऑक्सीजन दी नहीं, जबकि उसमें तो ऑक्सीजन सबको दे रखी है, इसके पास ऑक्सीजन है, इसके पास ऑक्सीजन है, इसके पास ऑक्सीजन है, हमारे को भी दो, सांस हमको भी लेना है। तो ये कहता है कि गुआनिन का कम से कम हमको तो दो क्या ऑक्सीजन, तो कोई बात नहीं तुमको भी ऑक्सीजन देते हैं, पर ऑक्सीजन दूंगा एक शर्त है, मैं एन एच टू ग्रुप नहीं उठाऊंगा। कोई बात नहीं मत उठाओ, पर जगह तो चेंज कर लो, तुमको कहीं ना कहीं लगाना ऑक्सीजन, तो मैं, मैं तो ऑक्सीजन सबसे बड़ा हूं, ऑक्सीजन गैस सबसे बड़ी है, सबसे ज़्यादा जरूरत की है, तो इसका मतलब मैं टॉप पे जाऊंगा, बाकी आपको जच्चे जहां लगा दो, तो कोई बात नहीं, हम मैं जाऊंगा नहीं, लगूंगा यहीं पे। तो क्या करता है, कोई बात नहीं कि आपको यहाँ भेज देते हैं, चलो भेज दो, कोई दिक्कत नहीं, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑक्सीजन आप टॉप पे चले जाओ। ये लो जी, ये गुआनिन है, क्या बना, टू अमाइनो सिक्स ऑक्सी और purine, six oxy two amino purine, ऐसा बोल दो चाहे तो। ये स्ट्रक्चर बन गई जी, एक दो तीन चार पाँच, एडेनिन गुआनिन RNA DNA दोनों में पाए जाएंगे, जबकि इसमें से जो यूरेसिल है और जो आपके थाइमिन है उसमें कंट्रोवर्सी चलती है। यूरेसिल जहाँ रहता है वहाँ थाइमिन नहीं रहता, थाइमिन नहीं रहता वहाँ पर यूरेसिल नहीं रहता, मतलब यू है वहाँ पर तू नहीं है, तू है वहाँ पर यू नहीं है, यू तू अलग अलग जगह रहेंगे, यू टी अलग अलग स्थान पर रहेंगे। ये अपने पास में क्या आ गए, सारे के सारे नाइट्रोजनस बेस आ गए। आपको स्ट्रक्चर इसी प्रकार से बना लेनी है जो मैंने बताया उसके बेसिस पे। तीसरे नंबर पे चलते हैं phosphate group, H three P O four minus, ये फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। कैसे स्ट्रक्चर, पी O H O H O H, ठीक है। अब यहाँ पर बैलेंस ही पूरा करने के लिए इसको कर दो, इसकी, इसकी बनी नहीं है दो, इनकी सबकी दो दो हो गई। ओ के साथ इधर एक एच है, एक इधर ओ दो गया, इस ओ के साथ एक एक हो गया, इस पी के साथ हो गई स्ट्रक्चर, ठीक है। एक दो तीन चार, ये वाली स्ट्रक्चर है आपको याद रखनी है किसकी, H three P O four minus की। ये फॉस्फेट है, फॉस्फोरिक एसिड है। तो पेंटोज शुगर, नाइट्रोजनस बेस और फॉस्फेट, इन तीनों की आपने क्या कर ली, अलग अलग स्ट्रक्चर देख ली। अब आपको अगर स्ट्रक्चर को थोड़ा सा और कंपाइल करना है तो आप यहां पर पहुंचो कि अगर मेरे को DNA बनाना है तो DNA के अंदर मेरे को जो पेंटोज शुगर है उसमें से लेना है कौन सी, डीऑक्सीराइबोज, ठीक है जी, ये चाहिए मेरे को। फिर मेरे को चार नाइट्रोजन बेस लेने, कौन सा, या तो मैं एडेनिन लूं, या मैं ग्वानिन लूं, या मैं साइटोसिन लूं, या मैं थाइमिन लूं, और प्लस मैं साथ में क्या लूं, S three P O four minus लूं। अब अगर मैंने इन दो को जोड़ा तो मेरी वाली जो स्ट्रक्चर बनेगी उसको मैंने बोला न्यूक्लियोसाइड, और अगर ये मेरे पास तीनों मिल गए तो मेरी जो स्ट्रक्चर बनी उसको मैंने बोल दिया न्यूक्लियोटाइड। क्लियर है क्या? ये वाली स्ट्रक्चर हो गई। चलो जी कोई नहीं, फिर RNA को बनाओ तो कैसी होगी स्ट्रक्चर? RNA के अंदर ribose sugar plus adenine, guanine, cytosine, uracil plus S three P O four minus. अगर ये दोनों जुड़ेंगे तो वही क्या बोला, बोला जाएगा, न्यूक्लियोसाइड। और ये तीनों जुड़ जाएंगे साथ में तो क्या बोल देंगे, न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, ये वाली स्ट्रक्चर बन गई। ये DNA और RNA के अंदर थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस हो गया। अब देखो एक न्यूक्लियोटाइड की स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन अपन करते हैं, बनाते हैं। DNA RNA की स्ट्रक्चर में कोई विशेष अंतर आएगा नहीं, मतलब इन्हीं तीन, तीन चीजें बनेगी। बेसिक चीजें बता रहा हूं आपको। देखो सबसे पहले अपने पेंटोज शुगर बनाया तो पेंटोज शुगर को ले लो, ये लो जी, ये पेंटोज शुगर। अगर DNA बनाना है तो एच को हटा दो, ओ को हटा दो, ये, ठीक है, ये वाले स्ट्रक्चर एक दो तीन चार और उसमें पांच हो जाएंगे। वैसे देखा जाए तो C five H ten O five ribose होती है, इसमें ओ फाइव के स्थान पर ओ फोर ही है। एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन और चार ऑक्सीजन, एक तो हट गई ना दो नंबर पर। ये क्या है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा है। अब इस डीऑक्सीराइबोज के इधर की साइड में मेरे को एक स्ट्रक्चर जोड़नी है, जैसे मान लो मैं जोड़ता हूं क्या, ये जोड़ा जी, और ये था क्या, ये मान लो कि ये है साइटोसिन है, ठीक है, ये वाले स्ट्रक्चर सी। अब इसका देखो एक नंबर ये रहा, एक तीन पे तो एन था, एन के साथ यहां एच जुड़ा हुआ था, ये वाली स्ट्रक्चर बनाई थी ना अपन ने साइटोसिन के अंदर। इसमें क्या था कि यहां पर तो आपके क्या है, ऑक्सीजन है, और यहां पर क्या था, यहां पर तो ऑक्सीजन था, और यहां पर क्या था, एन एच टू, ये तो थी ना साइटोसिन की स्ट्रक्चर, ठीक है। अब देखो इस स्ट्रक्चर में ये वाली स्ट्रक्चर हो गई, और इधर की साइड में मेरे को क्या जोड़ना है, वही H three P O four minus, ठीक है। इसको भी मैं विस्तृत कर देता हूं, देखो वही पी है, ये वाले स्ट्रक्चर। अब देखो जी, ये है पेंटोज शुगर, ये कौन है, नाइट्रोजन बेस, और ये फॉस्फेट है। इन तीनों को मिलाकर अपन एक न्यूक्लियोटाइड बनाएंगे। ऐसा ही न्यूक्लियोटाइड दूसरा बन जाएगा, ऐसा तीसरा बन जाएगा, ऐसा चौथा बन जाएगा, पांचवा बन जाएगा, छठा बन जाएगा, सातवां, आठवां, इस प्रकार से पूरा बन जाएगा, तो polynucleotide chain हो जाएगी। इसके अंदर देखो अब यहां से ये रिमूव करो पहले तो, ये जैसे निकालते हैं एच टू ओ, वैसे ये बॉन्डिंग हो गई, सीधी बॉन्डिंग बता रहा हूं। ये इस बॉन्ड को बोला ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। इस बॉन्ड का नाम क्या हो गया, इस बॉन्ड का नाम है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। इस बॉन्ड को बोलते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, जो कि किसके बीच में बना है, जो कि पेंटोज शुगर और आपके नाइट्रोजनस बेस के बीच में बनता है। पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस के बीच में बनने वाले बॉन्ड का नाम क्या है, इस बॉन्ड का नाम है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक है। तो ऐसा कह सकते हैं अपन कि जो आपके क्षार है, नाइट्रोजनस बेस है, उसमें अगर पिरिमिडीन होगा तो सिर्फ एक नंबर से जुड़ेगा, क्योंकि एक नंबर पर नाइट्रोजन है, ठीक है। अगर पिरिमिडीन नहीं होगा और प्यूरिन होगा तो या तो यहां से जुड़ सकता है, ठीक है, और या कहां से जुड़ेगा, नौ नंबर वाले से जुड़ेगा। दो स्थान है उससे जुड़ सकता है, जबकि पिरिमिडिन होगा तो केवल एक स्थान से जुड़ेगा। और इसके ऊपर यही वाला यहां से रिमूव कर दो, तो ये स्ट्रक्चर जब यहां से रिमूव हो जाती है तो ये वाली स्ट्रक्चर ऐसे बन गई। इसको बोलेंगे फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। मतलब आप ऐसा कह सकते हो कि ये एक न्यूक्लियोटाइड है, इस एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर तीन चीजें हो गई, उन तीन चीजों के बीच में दो प्रकार के बॉन्ड हो गए, एक को बोलेंगे ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और एक को बोलेंगे फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। दो बॉन्ड की सहायता से एक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण हो गया। ठीक है, अब इसके साथ में ऐसे स्ट्रक्चर में दूसरा न्यूक्लियोटाइड जुड़ेगा, ये ये वाला दूसरा न्यूक्लियोटाइड है, यहां पर मैं अब सीधा ही बता रहा हूं, मान लो यहां पर आएगा गुआनिन, ठीक है, और ये वाली स्ट्रक्चर हो गई, और ये आपके H और सी एच टू और उधर ये आपके P, P के साथ में O है, फिर ओ एच है, फिर ये डबल बॉन्ड O है और ये ओ एच। ठीक है जी, ये जुड़ा। अब एक एक बॉन्डिंग तो इसके साथ हो जाएगी ये वाली, और ये ओ एच इसके साथ रिमूव करेगा अब यहाँ पर, तो इसको सीधा जोड़ दूं मैं, ये वाली स्ट्रक्चर ये बन गया। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि एक न्यूक्लियोटाइड का जो तीन नंबर का कार्बन है, दूसरे न्यूक्लियोटाइड के जो पांच नंबर वाला जो कार्बन जुड़ा था उससे जो फॉस्फेट जुड़ा हुआ है उसके साथ बॉन्ड बना लेता है। अब दोनों साइड से जुड़ गया ये फॉस्फेट, ये फॉस्फेट एक तो इधर से जुड़ गया, एक इधर से जुड़ गया, तो ये जो बंध बनता है उसको बोलते हैं फॉस्फो डाइएस्टर बॉन्ड। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि जब तक वो एक न्यूक्लियोटाइड है तब तक उसके पास में दो बॉन्ड है, एक ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड एक फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। लेकिन जैसे ही वो आगे से आगे आगे से आगे न्यूक्लियोटाइड जोड़ता जा रहा है, जोड़ता जा रहा है, जोड़ता जा रहा है, उन दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में, दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है उसका नाम क्या रखेंगे, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। ठीक है, ऐसे करके भाई एक दो तीन चार पाँच छः और हजारों न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ गए और ये क्या बन गई, एक polynucleotide chain बन गई। क्या बनी, polynucleotide chain. अब आप जहां पर अभी पढ़ रहे हैं उसके सामने की दीवार है, उसको एक बार देखो आप, आपको ऐसा लग रहा है कि पूरी की पूरी दीवार खड़ी है, जबकि अंदरूनी ऐसा लगता है कि उसके अंदर कोई ना कोई ईंटों का जमावड़ा है, कोई ना कोई पत्थर का अंदर जमावड़ा है, पता ही आपको। अब क्या आप ऐसा बता सकते हो मेरे को कि उन पत्थरों में या उन ईंटों में कोई एक ऐसी लाइन है क्या ईंटों की जिसके ऊपर कोई ईंट नहीं है? होगी एक लाइन तो ऐसी जिसके ऊपर ही ऊपर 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 जाओगे, अब ऊपर कोई ईंट नहीं है, और नीचे नीचे एक ऐसी लाइन जरूर होगी जिसके नीचे कोई ईंट नहीं है, और बीच में ऐसी बहुत सारी ईंटें हैं जिसके ऊपर भी ईंट है और नीचे भी ईंट है, होगा। तो इसका मतलब इस स्ट्रक्चर के अंदर एक जो पहले नंबर का न्यूक्लियोटाइड होगा उसका फॉस्फेट ग्रुप ऐसा होगा कि उसके ऊपर कुछ नहीं है, और एक न्यूक्लियोटाइड ऐसा जरूर आएगा, एक न्यूक्लियोटाइड ऐसा जरूर आएगा जिसके तीन नंबर कार्बन है वो ओ एच फ्री पड़ा है, उसके पास कोई नहीं है, आगे कोई जुड़ा ही नहीं उससे, मतलब इस वाले से, इसके तो आगे कोई नहीं जुड़ेगा और इसके ऊपर कोई नहीं जुड़ेगा। इसका मतलब कह सकते हैं कि जो पहला है ना, पहला, उसका पांचवा नंबर का प्राइम खाली हो गया, जबकि लास्ट का है ना, लास्ट का उसका जो है तीन नंबर का प्राइम है वो खाली हो गया। इसीलिए पहले को अपन फाइव प्राइम बोलते हैं और लास्ट वाले को बोलते हैं थ्री प्राइम। और चैन जब बनाते हैं ना, ये DNA की स्ट्रक्चर आप बनाओगे तो इस प्रकार से लिखते हैं ना, फाइव प्राइम और थ्री प्राइम, इसीलिए लिखा जाता है कि ऊपरी ऊपर वाला उसका तीन से ऊपर का खाली, पांच से ऊपर का खाली है और नीचे नीचे वाला उसका तीन से ऊपर का खाली है। ऐसे करके आपने एक polynucleotide chain का निर्माण कर लिया। लेकिन DNA की स्ट्रक्चर तो ऐसी होती नहीं है, DNA की स्ट्रक्चर में तो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर आएगी। इसका मतलब अब क्या हो सकता है, अब ऐसी स्ट्रक्चर होगी कि ये जो एक चैन बनी ना, उस एक चैन के साथ में एंटी पैरेलल उसके दूसरी चैन बनेगी। जैसे एक सिंपल सा बनाऊं, बना के दिखाऊं आपको, ये वाला एक पेंटोज शुगर है, उसके साथ में एडेनिन जुड़ा हुआ है, इधर फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, फिर उसके साथ में आगे वाली स्ट्रक्चर आ गई, ये वाली स्ट्रक्चर आ गई, ठीक है, इसके साथ में ये फॉस्फेट जुड़ गया और ये ग्वानिन जुड़ गया, फिर तीसरा न्यूक्लियोटाइड आ गया, ठीक है, इसके साथ में ये थाइमिन जुड़ गया और ये फॉस्फेट जुड़ गया। ये तो polynucleotide chain बनती जा रही है। अब इधर के साइड में देख लो, ये पेंटोज शुगर है जी, ठीक है, उस ये पेंटोज शुगर है और पेंटोज शुगर के साथ में ये क्या है, फॉस्फेट जुड़ा है, ये ग्वानिन जुड़ा है जी। उसके बाद आगे चलेंगे, ये वाला पेंटोज शुगर है, उसके साथ में फॉस्फेट जुड़ा हुआ है और उसके बाद में ये एडेनिन जुड़ा हुआ है। इधर फिर और आगे चलेंगे, ये पेंटोज शुगर जुड़ा हुआ है, उसके साथ में फॉस्फेट जुड़ा हुआ है और ये क्या जुड़ा हुआ है, ये जुड़ा हुआ है, इधर सी जुड़ा हुआ है। ऐसे इधर एंटी पैरेलल, इसमें देखो ये जुड़ा हुआ है, ये फॉस्फेट है, ये टी है। इधर ऐसे देखो ये वाला है, ये फॉस्फेट ग्रुप है, ये साइटोसिन है। इस इस प्रकार से स्ट्रक्चर बन गई, पेंटोज शुगर है, फॉस्फेट है और एडेनिन है। ए के सामने टी आ गया, जी के सामने सी आ गया, टी के सामने ए आ गया, मतलब इस प्रकार से इनके बीच में बॉन्डिंग हो जाएगी। मतलब एक प्यूरिन एक पिरिमिडीन के सामने होता है, एक प्यूरिन से एक पिरिमिडीन जुड़ा होता है। तो स्थितियां कुछ इस प्रकार बनेंगी, ए या तो टी के साथ जुड़ा होगा या टी ए के साथ जुड़ा होगा, जी है वो सी के साथ जुड़ा होगा या फिर सी है वो जी के साथ जुड़ा होगा। इस प्रकार से चार प्रकार की बॉन्डिंग होंगी और इसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड बोलेंगे।
चारगोफ नाम के वैज्ञानिक ने क्या बताया? चारगोफ नाम के वैज्ञानिक ने बताया कि है वो आपके जितने प्यूरिन होंगे उतने ही पिरिमिडिन होंगे। क्यों नहीं होंगे? बात भी सही है, क्योंकि जितने यहाँ पर ये पिरिमिडिन होंगे वो प्यूरिन से जुड़ेंगे, प्यूरिन पिरिमिडिन से जुड़ होगा, इसका मतलब उनकी संख्या क्या होगी? बराबर होगी। और जो इन सब का अनुपात आता है वो एक आता है, इसी को चारगोफ रूल कहते हैं, कोई विशेष बात नहीं है। ये मैं बनाऊं मान लो प्यूरिन, ये क्या हो गए? पिरिमिडिन। जितने प्यूरिन होंगे उतने क्या होंगे? पिरिमिडिन होंगे, इनका मान एक आएगा। ये चारगोफ का रूल है, सिंपल सा इसको आप समझ सकते हो। जैसे मान लो मैं उदाहरण दूं, यदि किसी DNA में एडेनिन बराबर तीस परसेंट है तो थाइमिन की संख्या बताओ, बता सकते हो आप? एडेनिन तीस तो टी भी तीस हो गए, ये तो टी सीधा आ जाएगा। कोई पूछे साइटोसिन की संख्या बताओ तो तीस और तीस तो साठ हो गए, बच्चे कितने? चालीस, चालीस में कौन होंगे? सी और जी, तो बीस ही हो गए, बीस ही हो गए, तो बीस तो ये हो गए, तीस ये हो गए, तीस ये हो गए, बीस ये हो गए, पचास बटा पचास बराबर एक। ये हमेशा संख्या एक ही होती है। ऐसी एक स्ट्रक्चर जो लगातार बनती जाएगी, हाइड्रोजन बॉन्ड से बनती जाएगी, उसको क्या बोलेंगे? DNA की डबल हेलिकल स्ट्रक्चर, DNA की द्विकुंडलीय संरचना। अब ये पूछा जाता है कि ए और टी के बीच में दो बॉन्ड बने, सी और जी के बीच में तीन कैसे बने? ये हाइड्रोजन बॉन्ड है और कोई भी बॉन्ड होता है उसको बनने के लिए फिक्स एंगल, फिक्स दूरी की आवश्यकता होती है। इसमें ऐसी व्यवस्था बैठ रही है कि तीन के बीच में वो दूरी पूरी हो रही है। अगर मेरे को इन दो बिंदुओं को जोड़ना है, ऐसा समझ लो इन दो बिंदुओं को जोड़ना है तो मेरे पास इतनी बड़ी रस्सी होनी चाहिए। मेरे पास रस्सी इतनी बड़ी है और बिंदु यहाँ चले गए, इसका मतलब मैं इसको इस रस्सी से नहीं जोड़ पाऊंगा। तो ऐसे ही रस्सी का मतलब यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड, तो जिनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बनने वाले हैं वो दूरी यहाँ पर दो जगह कंप्लीट होती है, जबकि यहाँ पर तीन जगह कंप्लीट हो जाती है। इसलिए ये दो बॉन्ड ही बनते हैं, जबकि यहाँ पर क्या बन जाते हैं? तीन बॉन्ड बन जाते हैं। वीडियो लंबा बन रहा है। DNA की स्ट्रक्चर और DNA के प्रकार, इसको जस्ट अगले वीडियो में देखेंगे और फिर एक वीडियो आएगा RNA का, इतने में काम हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।